नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि भारत का जो सालाना बजट है वो आ चुका है और इसी बीच भारत ने 2022 और साथ में 23 के जो defence budget है उसका भी ऐलान कर दिया है। और इस बार का जो हमारा defence budget है उसमें 9.8% की जो बढ़ोतरी है वो की गई है। और इसी के साथ हमारा जो defence budget है वो पिछले साल चौंसठ बिलियन यूएस डॉलर था, जो कि अब इस बढ़ोतरी के साथ 70 बिलियन यूएस डॉलर से लेकर के ऑलमोस्ट 71 बिलियन यूएस डॉलर हो गया है। क्योंकि पिछले साल हमारा जो defence budget है वो लगभग चार लाख अठहत्तर हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ था, जो कि अब पाँच लाख पच्चीस हज़ार एक सौ छियासठ करोड़ हो गया है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने अब से लगभग 11 से लेकर के 12 दिन पहले आप सबको बताया था कि इस साल का जो defence budget होगा उसमें मेन फोकस हमारी जो Indian Navy है उनके ऊपर किया जाएगा, ताकि वे अपने बेड़े में जो नए fighter jet, submarine, destroyer, frigate या फिर जो दूसरे नेवल शिप है उसको यहाँ पर शामिल कर सके। तो दोस्तों, यहाँ पर सेम वैसा ही हुआ है, क्योंकि हमारा जो कैपिटल आउटले या फिर जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है जो कि पिछले साल 1.35 लाख करोड़ रुपए था, तो सबसे पहले तो उसमें 12.8% का जो जंप है वो देखा गया है। तो इस बढ़ोतरी के साथ हमारा जो अब कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो एक पॉइंट बावन लाख करोड़ रुपए यहाँ पर हो गया है, यानी कि ऑलमोस्ट 20 बिलियन यूएस डॉलर से ज़्यादा का। तो दोस्तों, इस कैपिटल आउटले को जो हमारी तीनों सेनाएं हैं उनको यहाँ पर दिया जाएगा और जो तीनों सेनाओं का इसमें शेयर है उसे जान करके आप काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाओगे, क्योंकि जैसा कि आप सबको पता है कि भारत पिछले काफ़ी सालों से जो हमारी थल सेना है सबसे ज़्यादा उनके ऊपर खर्च करता था। इसके बाद हमारी जो वायुसेना है उनको यहाँ पर defence budget का बड़ा शेयर दिया जाता था। इसके बाद हमारी जो Indian Navy है उनको यहाँ पर जो बजट है वो मिलता था। लेकिन इस बार हमारी जो थल सेना है उनको यहाँ पर बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए यानी कि चार पॉइंट दो आठ बिलियन यूएस डॉलर दिए गए हैं। और दोस्तों, यहाँ पर जो हमारी इंडियन आर्मी है उनका जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसमें 12.2% की जो गिरावट है वो यहाँ पर आई है। जबकि दोस्तों, इसके बाद हमारी जो भारतीय वायुसेना है उनको यहाँ पर पचपन हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर दिए गए हैं, यानी कि ऑलमोस्ट 6.3 बिलियन यूएस डॉलर। और उनकी जो यहाँ पर बढ़ोतरी है वो यहाँ पर लगभग 4.1% की हुई है। तो इसके बाद नंबर आता है हमारी नौसेना का, जिनके शेयर में सबसे ज़्यादा जो बढ़ोतरी है वो यहाँ पर की गई है, क्योंकि, क्योंकि हमारी जो नौसेना है उनके लिए 2022 और साथ में जो 23 का कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो सैंतालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे करोड़ रुपए रखा गया है, यानी कि ऑलमोस्ट 6.3 बिलियन यूएस डॉलर। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारी इंडियन नेवी है उनके शेयर में लगभग 43% यानी कि 43% की जो बढ़ोतरी है वो यहाँ पर की गई है, जो कि अपने आप में काफ़ी ज़्यादा मैसिव नंबर है। तो दोस्तों इस सब के अलावा भी भारत का ये प्लान है कि 2030 तक जो हमारी इंडियन नेवी है उनके ऊपर हम लगभग इक्यावन बिलियन यूएस डॉलर लगाएंगे, जिससे कि हम नए शिप, नए एयरक्राफ्ट और साथ में जो डिस्ट्रॉयर और जो फ्रिगेट है उनको हम यहाँ पर शामिल कर सके। और दोस्तों इस सब के बाद आप सबको पता है कि जो चाइना की नेवी है अब वो नंबर्स के हिसाब से दुनिया की सबसे बड़ी नौसेना बन चुकी है, क्योंकि उनके पास यूएसए से भी ज़्यादा जो नेवल शिप है वे आ चुके हैं। और इस सब के अलावा जो अब चाइना है वो अब भारत को इंडियन ओशन रीजन में भी जो है चैलेंज करने लगा है। तो ऐसे में जो हमारी नेवी है उनको अब अच्छे खासे और साथ में हैवी बजट की आवश्यकता है। तो दोस्तों इसी के तहत यहाँ पर ये जो स्टेप है ये लिया गया है, जिससे कि आने वाले समय में जो इंडियन नेवी का मॉडर्नाइजेशन है वो और ज़्यादा तेज हो सके और साथ में वे नए नेवल शिप को अपने बेड़े में शामिल कर सके। तो दोस्तों इस सब के अलावा भी जो हमारे राजनाथ सिंह जी है उन्होंने बताया है कि इस बजट में 2000 करोड़ के जो और फंड है वे यहाँ पर ऐड किए गए हैं, जिसका इस्तेमाल जो ऑप्टिकल फाइबर्स है उनको बिछाने के लिए किया जाएगा। और दोस्तों इसके अलावा इस साल का हमारा जो defence budget है वो 70 से लेकर के 71 बिलियन यूएस डॉलर है और इस टोटल अमाउंट का जो 68% है यानी कि 68%, तो इसका इस्तेमाल किया जाएगा हमारे स्वदेशी हथियारों की खरीद पर। और इसके अलावा जो हमारी प्राइवेट कंपनियां हैं उनके लिए यहाँ पर स्पेशल लगभग 25% यानी कि 17.5 बिलियन यूएस डॉलर के जो अमाउंट है वे हमारी जो प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां हैं जो कि डिफेंस के सेक्टर में आती है उनके लिए यहाँ पर रखे गए हैं। और इसका एक बड़ा हिस्सा जाएगा जो रिसर्च और डेवलपमेंट है उसके लिए। तो दोस्तों यहाँ पर defence budget का बढ़ना ये तो इम्पोर्टेंट है, लेकिन इस सबसे ज़्यादा जो खास है वो इस बार ये है कि हमारा जो defence budget है उसका ज़्यादातर इस्तेमाल जो स्वदेशी खरीद है उसमें यहाँ पर किया जाएगा और जो रिसर्च और डेवलपमेंट है उसमें भी एक बड़ा हिस्सा यहाँ पर जाएगा। तो दोस्तों इस सब के ऊपर आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ में वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही डिफेंस से रिलेटेड जो वीडियो है वे मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना।